व्रत में हम कुछ टेस्टी और लाइट खाना चाहते हैं, कुछ ऐसा जो भारीपन या ब्लोटिंग का कारण ना बने। इस पर यदि आप डाइटिंग पर हैं तो ये और भी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, मगर चिंता करने की आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके व्रत के लिए हम लाए हैं साबूदाना के पराठे की टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। साबूदाना के पराठे बनाने के लिए हमें सबसे पहले 100 ग्राम साबूदाना लेना है। साबूदाने को हम लोग गैस पर 2 मिनट के लिए सेक लेंगे। साबूदाना सेकने के बाद हम लोग उसे थोड़ी देर ठंडा होने देंगे। बाद हमने यहाँ पर 2 से 3 Medium Size के आलू लिए हैं और इनको उबाल लिया है। साबूदाना जब थोड़ा सा ठंडा हो जाता है तो हम लोग इसे मिक्सी जार में डाल करके एकदम बारीक आटे के समान पीस लेंगे। पीसने के बाद हमें एक बर्तन लेना है, उसमें हम लोग जो ये पीसा हुआ साबूदाना है वो डाल देंगे। के बाद हमने जो बॉईल करके आलू रखे थे उनको मैश कर लेंगे और इसमें डाल देंगे। के बाद हमने इसमें थोड़ी सी हरी धनिया और थोड़ी सी हरी मिर्च डाली है। के बाद हम लोग इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। नमक आप स्वाद अनुसार डालिए। हमने एक चौथाई काली मिर्च भी ऐड की है। इसमें हमने लगभग एक चौथाई चिली फ्लेक्स भी ऐड किया है। हम लोग सारे इंग्रेडिएंट्स को मिला लेंगे और एक सॉफ्ट सा डफ तैयार कर लेंगे। तैयार करने के लिए आपको थोड़ा-थोड़ा पानी की छींटे लगाते हुए इसका डफ तैयार करना है और देखिए बिल्कुल इसी तरह से ये तैयार हो जाता है। अब हम लोग हमारे पराठे बेल लेंगे। पराठे बेलने के लिए मैंने यहाँ पर ऐसी प्लास्टिक का उपयोग किया है, आप चाहे तो बटर पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। आपके पराठे का आकार आप खुद चूज़ कर सकते हैं। यदि आप बड़े आकार के खाना चाहें तो आप बड़े आकार के भी बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़े छोटे आकार के बनाए हैं। यदि आप कोई भी बड़े बर्तन हो तो आप उससे काट लेंगे तो इसका जो शेप है वो एकदम गोल आ जाएगा। अब हम लोग इसे अलट पलट के सेक लेंगे। क्या आपको पता है साबूदाना ग्लूटेन फ्री है और वेट लॉस में भी मददगार है, एनर्जी देता है और कुल मिलाकर आपकी सेहत के लिए फ़ायदेमंद है। हमारी आज की ये रेसिपी व्रत स्पेशल है, लेकिन आप इसे नॉर्मल डेज़ में भी बना सकते हैं। यदि आप वज़न कम करना चाहते हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी रेसिपी है। इस प्रकार की ढेर सारी हेल्दी और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें।